समस्या समय बड़ी तो यह है मैडम, ले दे के हम कैसे कैसे व्यापार कर रहे थे, अब ये जो MSME लगा दी, इससे व्यापार हमारा बिल्कुल ठप हो गया है।
इसी वजह से मतलब व्यापारी परेशान है आज की डेट में। और अभी जो 31 मार्च आ रही है, उससे पहले पहले हमें सारा ये क्लियर करना है, पेमेंट क्लियर करना है, उसको लेकर के बहुत परेशानी है और हुलचल मची हुई है व्यापारियों में।
जो हम छोटे मध्यम वर्ग के व्यापारी हैं, हमसे कोई भी सलाह नहीं ली जाती है और वो हमसे टैक्स तो लेने के बाद हमें कोई भी सहूलियत नहीं दी जाती। क्यों नहीं दी जाती? हमको बड़ा दुर्भाग्य लगता है कि हम बार बार इस बीजेपी सरकार को ही वोट देते हैं, जबकि व्यापारी केवल एक व्यापारी ही ऐसा है जो बीजेपी को वोट देता चला आ रहा है और अपने साथ औरों को भी जोड़ रहा है।
क्या मध्यम वर्ग का जो व्यापारी है उसको सहूलियत दी जाए, ये MSME से अभी एक साल के लिए तो कम से कम पोस्टपोन कर दिया जाए। अगर ये नहीं कराएगा तो व्यापारी बिल्कुल मर जाएगा।
लोकसभा चुनाव एकदम नजदीक है और चुनावों के वक्त जितने भी दल हैं वो व्यापारियों से चंदा लेने आ जाते हैं, लेकिन चुनाव के बाद उनकी समस्याओं पर शायद ही किसी का ध्यान जाता है। हम लोग इस वक्त दिल्ली के Chandni Chowk में मौजूद हैं। कूचा नटवा ये इलाका है, यहाँ पर हम लोग इस वक्त मौजूद हैं और मेरे साथ आप देख सकते हैं कि व्यापारी मौजूद हैं। व्यापारियों से सीधा बातचीत करते हैं और पूछेंगे उनसे, जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर उनकी समस्याएं क्या हैं, क्या है उनकी समस्याएं जिसके बारे में कोई बात करना नहीं चाहता है या फिर कोई बात करता ही नहीं है। सर, सबसे पहले आपसे बात करते हैं, चलिए आपसे बात करते हैं, क्या समस्याएं आ रही है आपको व्यापार से रिलेटेड?
समस्या समय बड़ी तो यह है मैडम, ले दे के हम कैसे कैसे व्यापार कर रहे थे, अब ये जो MSME लगा दी, इससे व्यापार हमारा बिल्कुल ठप हो गया है। कहाँ से आदमी पेमेंट देगा, कहाँ से पेमेंट करेगा? पहले ही हमारी पेमेंटें नहीं आ रही हैं, आदमी के पास पहले ही पैसा नहीं है, वो कैसे कैसे घुमाएगा। गवर्नमेंट आना तो मोदी है, ठीक है, लेकिन मोदी जी को हमारे ऊपर भी ध्यान देना है कि जब व्यापारी हम नहीं रहेंगे तो उनको वोट कौन देगा? हमें उन्हीं को वोट देना है, जब हम ही खत्म हो जाएंगे तो कौन वोट देगा मोदी जी को? तो मोदी जी को व्यापारी पर बहुत ध्यान देना चाहिए कि छोटे जो व्यापारी हैं, जो उनके साथ जुड़े हुए हैं, उनका ध्यान रखना चाहिए कि इनको भी मुझे बनाना है। खाली ये नहीं कि गरीब गरीब गरीब, हम जो मिडिल क्लास लोग हैं हमारे पर भी ध्यान दें। अगर हमारे पर ध्यान नहीं देंगे हम ही मर जाएंगे, उनको वोट कौन देगा फिर? समझे नहीं बात को? MSME जो आई है, जो कानून आया है,
जो MSME कानून है, ये 45 दिन के अंदर हमें इसमें पेमेंट देना ही देना होगा, जो कि पॉसिबल नहीं है क्योंकि चैन बनी हुई है। हम भी होलसेल आगे नीचे बांटते हैं तो वो हमें देता है, हम आगे देते हैं, और 45 दिन में किस तरीके से वो पेमेंट पूरी हो जाएगी? 8 से 10 दिन में माल आता है, फिर हम उसको बेचते हैं, 15 दिन लगते हैं, पता नहीं हमारा सारा माल कब तक बिकता है, लेकिन हमारी पेमेंट 45 दिन में ड्यू हो जाएगी। 45 दिन में हम किस तरीके से पेमेंट कर पाएंगे? इसी वजह से मतलब व्यापारी परेशान है आज की डेट में। और अभी जो 31 मार्च आ रही है, उससे पहले पहले हमें सारा ये क्लियर करना है, पेमेंट क्लियर करना है, उसको लेकर के बहुत परेशानी है और हुलचल मची हुई है व्यापारियों में।
व्यापारियों का इस टाइम ये हाल है मैडम, इतने परेशान है व्यापारी, उनका दिमाग काम नहीं कर रहा। रात को 3-3 बजे नींद नहीं आ रही उनको।
इतनी परेशान है। हाँ जी, हिसाब नहीं लगा जा रहा, कैसे करेगा व्यापारी? गवर्नमेंट ने तो अपनी पॉलिसी लागू कर दी, उनको ये तो देना चाहिए व्यापारी कैसे सेट होगा। एक साल का, 2 साल का टाइम देना चाहिए, जो शेड्यूल के अंदर आए वो। एकदम कोई पॉलिसी आ जाएगी तो व्यापारी कैसे करेगा? हमें किसी से कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन क्या व्यापारियों को ध्यान रखना बहुत जरूरी है। अगर व्यापारी ही नहीं मर जाएगा तो देश की अवस्था कैसे चलेगी? टैक्स देते हैं, सारे टैक्स देते हैं, सब देते हैं, उसके बाद भी हमारी परेशानी, तो कौन व्यापारी को संभालेगा? व्यापारी के तो बहुत ध्यान देना चाहिए इस टाइम।
जो अमीर तबका है अमीर हुए जा रहा है, गरीब गरीब है, मिडिल क्लास वाला ज्यादा फंस रहा है।
मैम, हमारी बात यह है कि हम भी चाहते हैं कि बीजेपी में नरेंद्र मोदी जो भी काम कर रहे हैं वो ठीक कर रहे हैं, लेकिन व्यापारी जो हम मीडियम व्यापारी है, इसमें हम सब तरह का टैक्स उसका पूरी सहूलियत भी करते हैं, टैक्स भी देते हैं, लेकिन आज तक दुर्भाग्य है हमारा कि बीजेपी के होने के साथ साथ भी हम व्यापारियों के लिए हमारी ये कोई भी सरकार हमारे लिए सिवा टैक्स जीएसटी थोप दी हमारे ऊपर, अब ये एमएसपी जो ठोक दी हमारे ऊपर, खाली थोपे ही चले जा रहे हैं। हमारे लिए कोई भी सुविधा नहीं देते, ना ही हमारी कुछ सुनते हैं, ना ही हमारी कोई मीटिंग या हमारे से कोई भी सलाह ली जाती है। हमारे किसी भी मतलब तत्व के बड़े नेता हैं या बड़े हमारे जो भी इस मर्केंटाइल एसोसिएशन के कुछ सदस्य हैं, गिने चुने उन्हीं को बुला करके बात पूछी जाती है। जो हम छोटे मध्यम वर्ग के व्यापारी हैं, हमसे कोई भी सलाह नहीं ली जाती है और वो हमसे टैक्स तो लेने के बाद हमें कोई भी सहूलियत नहीं दी जाती। क्यों नहीं दी जाती? हमको बड़ा दुर्भाग्य लगता है कि हम बार बार इस बीजेपी सरकार को ही वोट देते हैं, जबकि व्यापारी केवल एक व्यापारी ही ऐसा है जो बीजेपी को वोट देता चला रहा है और अपने साथ औरों को भी जोड़ रहा है। उसके बावजूद भी वित्त मंत्रालय, वित्त मंत्री हमारी बातों पर कोई ध्यान नहीं दे रही, जो कि हमको बड़ा दुर्भाग्य महसूस होता है और दुख महसूस होता है कि हम बीजेपी के साथ जुड़ने के बावजूद उसी को वोट दे रहे हैं, तो भी वो हमारी बात क्यों नहीं, हमारी समस्याओं को ध्यान नहीं देते। अब जैसे 45 दिन की भाइयों ने हमारों ने बात रखी, साथियों ने जो भी कुछ रखी, आप कोई भी वित्त मंत्री में से कोई भी व्यापारी गण में से हो, हमें बता दें कि वो हमारी किस तरीके से इस तरह की पेमेंट कर पाएगा, हम कैसे दुकानें चल पाएंगे। हम बहुत छोटे छोटे दुकानदार होते हैं, उनका किराया भी देना होता है, लेबर अगर हमारे पास मजदूर है हम उनको हटा देंगे तो बेरोजगारी बढ़ेगी, क्योंकि हम दुकान नहीं चला पाएंगे। तो उससे क्या होगा, बेरोजगारी बढ़ेगी ना कि बल्कि घटेगी, क्योंकि हमारे पास मान लीजिए 12 मजदूर आज हमारे पास काम कर रहे हैं, तो अब हमारी दुकान पर काम नहीं होगा तो हम क्या करेंगे, 12 के 6 रखेंगे, 6 के 4 रखेंगे, तो वो जो 8 आदमी जाएंगे कहाँ जाएंगे, उसकी बेरोजगारी बढ़ेगी। हम तो गवर्नमेंट के साथ है, गवर्नमेंट जी मोदी जी ने जब हमसे कहा था कि आप स्वरोजगार दो, तो हमने व्यापार बढ़ाने की कोशिश की, उसमें मजदूर रखे, उसके बावजूद भी अगर हम गवर्नमेंट हमारे से बगैर पूछे इस तरह की पॉलिसी ले आएगी चंद नेताओं के कहने से या चंद हमारे जो नेता हैं उनसे पूछने के बाद, उसको हम कैसे ग्रहण करेंगे, उसको सहन नहीं कर पाएंगे और ना हम मजदूरों का अपने जो हमारे पास वर्कर है उसकी भी हम सैलरी नहीं दे पाएंगे। जब सैलरी नहीं दे पाएंगे तो इससे बेरोजगारी बढ़ेगी। मैम, मेरी ये जन समस्याएं अगर मोदी जी के तक पहुंचे तो इस बात पर वो अवश्य ध्यान दें। अगर वो ध्यान नहीं देंगे तो वो 400 पार कह रहे हैं, हम उनके साथ हैं, लेकिन मुझे लगता है उसमें तकलीफ आएगी, क्योंकि व्यापारी गण अगर अंदरूनी नाराज होगा, जो वर्कर वोट देता है, अगर हम एक हैं तो हमारे साथ 10-12 फैमिली जुड़ी हुई हैं, वो जब बेरोजगार होंगे तो इसमें वोट प्रतिशत पर फर्क पड़ेगा मैडम।
तो मेरा यही कहना है कि हमारे द्वारा जितने भी भाईगणों ने ये समस्याएं, इस पर वो ध्यान दें। व्यापारी लोग टैक्स देते हैं, क्या व्यापारियों ने गुनाह किया जो व्यापारियों के एक भी मुद्दा कोई भी अपनी मैन्युफैक्चर में कहीं भी ये दिखाते नहीं है? ऐसा क्यों होता है? हमारे व्यापारी की दुकानों में अभी पीछे आरबी ट्रेडर्स हमारे यहाँ हैं, जिसकी दुकान पर आग लगी, एक भी मंत्री, एक भी विधायक, एक भी सांसद विपक्ष का पक्ष का हमारी आरबी ट्रेडर्स पर नहीं आया कभी आपका नुकसान हुआ है, इसकी कोई भरपाई होगी। अगर गरीब मजदूर या कोई भी किसान, जो किसान भी नहीं है, जो किसान है ही नहीं, उसकी फसल पे कोई भी नुकसान हो जाता है तो सारे मंत्रालय सारी चीज वहीं पहुंच जाती है। ऐसा क्यों पहुंच जाता है? मजदूरों ने क्या भी, हमारे व्यापारी गणों ने इनका क्या बिगाड़ा है? जबकि टैक्स हम देते हैं, हमारे ही पैसे से मोदी जी अगर 80 लाख आदमियों को दान दे रहे हैं, अन्न दान कर रहे हैं, तो हमारे ही पैसे से कर रहे हैं। वो कहीं से पैसा बाहर से नहीं आ रहा, वो हमारा ही टैक्स एकत्र करते हैं, जो हम जीएसटी भी दे रहे हैं, इनकम टैक्स भी दे रहे हैं। सारी टैक्स देने के बावजूद हमारे लिए सहूलियत क्यों नहीं है, हम सरकार से पूछना चाहते हैं।
ठीक है, अब क्या मांग है आपकी सरकार से, क्या चाहते हैं, क्या चाहते हैं?
पहले तो मैं RWA से हूँ मेरा व्यापार नहीं है, लेकिन समस्या मैं रोजाना देखता हूँ।
जी, ठीक है,
जब से MSMI आए जब से, तो से व्यापार ठप से ही पड़ा दिखाई दे रहा है।
ठीक है,
लगभग लगभग व्यापारी से बात होती रहती है, सारे व्यापारी ही परेशान इस चीज़ से। पक्ष में मोदी जी के हैं, देश ने बहुत तरक्की करी और आगे और तरक्की करेगा, लेकिन छोटी छोटी समस्या व्यापारी के, इसका कोई भी आपका हल करना है, व्यापारी सलाह लेके करो ना, तो देश तरक्की करेगा, सबको अच्छा लगता है।
ठीक है,
लेकिन व्यापारी को तंग तरक्की करी तो क्या करा।
ठीक है। मुझे बताइए सर, अब मुझे ये बताइए सरकार से क्या मांगते हैं, क्या चाहिए? अब व्यापारी क्या मांग रहा है सरकार से कि अब की बार चुनाव होंगे, अगर हम बीजेपी को वोट देंगे, आम आदमी पार्टी को वोट देंगे, किसी को भी वोट देंगे, तो अब की बार सरकार से क्या मांग है व्यापारियों की?
भाई सरकार से तो यही मांग है कि मध्यम वर्ग व्यापारी को तो राहत देवे, बहुत परेशान कर रखा है।
हाँ,
जैसे 45 दिन का हमने दिया था तो 90 दिन के लिए मांग की गई थी कि भाई 90 दिन का हमने वहाँ पर सुझाव दिया था, डाला था, तो अभी तक वहाँ से वित्त मंत्रालय से कोई भी इस तरीके का मैसेज नहीं आया, या एक साल के लिए एक्सटेंड कर दे जो हमें समझने में आसानी रहे। तो उसीलिए ये हमारी बस ये डिमांड थी हमारी कि भाई 90 दिन किया जाए पेमेंट को, 45 दिन करके।
क्या मांग है अब, क्या मांग रहा है व्यापारी अब?
व्यापारी यही मांग रहा है कि हमें व्यापार करने दिया जाए, ना कि हमें पे हर चीज़ की पाबंदियाँ लगाई जाए। अगर पाबंदियाँ लगेंगी हम व्यापार नहीं कर पाएंगे। काम होता है तो हम भी उधार देते हैं, पीछे से भी उधार आता है। अगर इस तरह की पॉलिसी रहेगी ना हम उधार दे पाएंगे ना पीछे से उधार आ पाएगा, व्यापार ऐसे कैसे ठप हो जाएगा। क्योंकि हर कोई आदमी चैन बनी हुई है हर किसी की, पीछे वाले का पाइपलाइन में माल भी है, वो माल बनाता है फिर हमें बेचता है, हम भी आगे बेचते हैं, वो भी नीचे बेचता है, सबकी चैन बनी हुई है। वो चैन के लिए टाइम चाहिए, अगर टाइम हमें नहीं मिला तो हम कैसे व्यापार करेंगे? हमें भी देना है माल, आगे बेचना है, पीछे वाले को हमें भी बेचना है, ना हम माल मंगाएंगे ना हमारे नीचे वाला व्यापारी लेगा। हमारा यही मांग है कि मध्यम वर्ग का जो व्यापारी है उसको सहूलियत दी जाए। ये MSME से अभी एक साल के लिए तो कम से कम पोस्टपोन कर दिया जाए। अगर ये नहीं कराएगा तो व्यापारी बिल्कुल मर जाएगा, बिल्कुल साफ हो जाएगा व्यापारी।
देखिए, लोकसभा चुनाव 2024 एकदम नजदीक है, 7 चरणों में ये चुनाव होने हैं और व्यापारियों की क्या समस्या है कि व्यापारियों को किन चीजों में राहत मिलनी चाहिए। हम उम्मीद करते हैं कि सरकार इनकी बात को सुने, क्योंकि चंदा लेने के लिए हर दल के लोग आ जाते हैं, बीजेपी हो, कांग्रेस हो, आम आदमी पार्टी हो, लेकिन चुनाव के वक्त, चुनाव के बाद भी इनकी समस्याओं पर कोई ध्यान नहीं देता है। कैमरा पर्सन अजीत सिंह के साथ आरजू दुबे, Shreshth Bharat, दिल्ली।
Shreshth Bharat पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और देखते रहें Shreshth Bharat.